दोस्तों, ये साल खत्म होने की कगार पर है, लेकिन 2022 भी भारतीय क्रिकेट फैंस को जाते जाते एक बुरी याद दे गया। करोड़ों भारतीयों का सपना और आईसीसी ट्रॉफी का इंतजार एक साल और लंबा हो गया। लेकिन कहते हैं, नई शुरुआत, नई उम्मीद और कई नई चुनौतियों के साथ लेकर आता है। भले ही इस साल भारतीय क्रिकेट टीम का टी वर्ल्ड कप जीतने का सपना अधूरा रह गया हो, लेकिन दोस्तों, एक साल के अंदर ही आईसीसी का एक और mega event men's cricket world cup होना है, जिसकी मेजबानी खुद भारत को करनी है और ऐसे में फैंस और मैन इन ब्लू का आईसीसी खिताब जीतने का इंतजार खत्म होने की संभावना बढ़ गई है। लेकिन मिशन 2023 की राह इतनी आसान नहीं होगी। बीसीसीआई भी इस बात को भली भांति समझता है और इसी वजह से एक के बाद एक सीरीज और टूर्नामेंट्स टीम इंडिया के लिए प्लान करने में लगा हुआ है। यहां से वर्ल्ड कप तक टीम इंडिया को कम से कम 25 ओडीआई मुकाबले और कुछ T20 मैचेस खेलने हैं। इसके साथ ही WTC साइकिल में ऑस्ट्रेलिया और बांग्लादेश के खिलाफ दो अहम सीरीज का भी हिस्सा रहना है। तो ऐसे में आखिर मिशन 2023 को अंजाम देने से पहले अगले साल कब, कहां और किन टीमों के खिलाफ टीम इंडिया ग्राउंड पर दिखाई देगी और कैसे अपना जौहर दिखाएगी, क्या रहने वाला है भारतीय क्रिकेट का पूरा का पूरा स्केड्यूल, बताएंगे आपको इस वीडियो में। दोस्तों, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में मिली निराशा के बाद अब इंडियन क्रिकेट टीम नई जर्नी शुरू करने जा रही है। टी ट्वेंटी फॉर्मेट से हटकर अब भारतीय क्रिकेट फैंस का रुझान ओडीआई क्रिकेट की तरफ शिफ्ट होने जा रहा है, क्योंकि अगले साल भारत को ही 50 ओवर का वर्ल्ड कप होस्ट करना है। ऐसे में बीते दिनों की नाकामी को भूलकर टीम इंडिया 2011 का इतिहास दोहराने का सपना लेकर यहां से एक नए सिरे से शुरुआत करना चाहेगी। पर एक तरफ जहां सीनियर टीम वर्ल्ड कप की तैयारियों में होगी, तो दूसरी तरफ हमारा यंगिस्तान भी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 के लिए तैयारी करने जा रहा है। अगले साल वर्ल्ड कप को ध्यान में रखते हुए टीम इंडिया ज्यादातर वनडे मुकाबले खेलती हुई नजर आएगी। मिशन 2023 की प्लानिंग अभी से शुरू हो गई है। फिलहाल इंडिया बांग्लादेश के दौरे पर है, जहां कप्तान रोहित शर्मा, विराट कोहली, केएल राहुल समेत सारे सीनियर खिलाड़ी आराम के बाद वापसी कर रहे हैं। और साल के आखिरी दौरे पर बांग्लादेश में भारत तीन वनडे मुकाबले खेलेगा। तीनों ही मुकाबले मीरपुर में चार, सात और दस दिसंबर को खेले जाएंगे। और इसी दौरे पर वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के मौजूदा साइकिल में टीम इंडिया बांग्लादेश के खिलाफ दो टेस्ट मैच भी खेलेगी। और यहां फाइनल में जाने की उम्मीदवारी बनाए रखने के लिए रोहित एंड कंपनी को दोनों ही मुकाबले जीतने बहुत जरूरी होंगे। फिर नया साल मनाकर ब्लूज मैदान पर वापसी करेंगे और यहां से नॉन स्टॉप क्रिकेट का एक्शन लगातार जारी रहेगा। जनवरी महीने की शुरुआत में ही श्रीलंका की टीम भारत के दौरे पर आएगी, जहां पर टीम इंडिया तीन वनडे और तीन टी ट्वेंटी मुकाबलों की सीरीज खेलेगी। फिर महीने के अंत और फरवरी की शुरुआत में न्यूजीलैंड भारत का दौरा करेगा और यहां दोनों टीमों के बीच में एक बार फिर से तीन मैचों की ओडीआई और टी ट्वेंटी सीरीज खेली जाएगी। इससे पहले भारत को न्यूजीलैंड में टी ट्वेंटी सीरीज अपने नाम करनी थी, उन्होंने कर ली, जबकि वनडे सीरीज कीवियों के नाम रहा।
न्यूजीलैंड को होस्ट करने के बाद फरवरी से मार्च के दरमियान ऑस्ट्रेलिया से भी तीन वनडे मुकाबले होंगे। फिर कंगारुओं के खिलाफ ही WTC 2021-23 के सत्र में भी भारत की आखिरी टेस्ट सीरीज होगी, जहां भारतीय टीम अपने घर पर बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी के लिए ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ चार टेस्ट मैचों की सीरीज खेलेगी और इसके साथ ही टीम इंडिया का घरेलू सीजन समाप्त हो जाएगा, जिसके बाद आईपीएल का खुमार एक बार फिर से सभी क्रिकेट फैंस के सर पर चढ़कर बोलेगा और दुनिया की सबसे बड़ी क्रिकेट लीग में भारतीय टीम अपना जौहर दिखाते हुए नजर आएगी। फिलहाल आईपीएल 2023 को लेकर कोई आधिकारिक तौर पर कार्यक्रम जारी नहीं किया गया है, लेकिन खबरों के मुताबिक आईपीएल सीजन 16 की संभावित तारीख 25 मार्च बताई जा रही है और दो महीने तक चलने वाले इस क्रिकेट फेस्टिवल में कुल चौहत्तर मुकाबले होंगे और आईपीएल का फाइनल 28 मई को खेला जा सकता है। हालांकि आईपीएल खत्म होने के बाद भी भारतीय खिलाड़ियों के पास सांस लेने की फुर्सत नहीं होगी, क्योंकि कुछ ही दिनों के बाद दोबारा से अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट का फ्लेवर लगेगा। अगर रोहित ब्रिगेड WTC के फाइनल में अपनी जगह बनाने में कामयाब हुए तो जून के महीने में होम ऑफ क्रिकेट लॉर्ड्स में टीम इंडिया लगातार दूसरी बार वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का फाइनल भी खेलती हुई नजर आ सकती है। फिर जुलाई अगस्त के बीच में वेस्टइंडीज का दौरा होगा, जहां पर दो टेस्ट, तीन वनडे और तीन T20 मुकाबलों की एक फुल फ्लेज्ड सीरीज खेली जाएगी। इसके बाद सितंबर के महीने में वर्ल्ड कप से ठीक पहले ब्लू ब्रिगेड को एक बड़े मल्टीनेशनल टूर्नामेंट के लिए एशिया कप में हिस्सा लेना है, लेकिन अभी इस पर काफी पेंच फंसा हुआ है, क्योंकि फिलहाल एशिया कप की मेजबानी का अधिकार पाकिस्तान के पास है और बीसीसीआई ने साफ किया है कि भारत पाकिस्तान का दौरा नहीं करेगा। ऐसे में एशिया कप का आयोजन कहां होगा, इस पर आधिकारिक फैसला आना अभी बाकी है, लेकिन वहां टीम इंडिया को कम से कम पांच मुकाबले मिलेंगे और अगर फाइनल तक पहुंचने में हम कामयाब हुए तो कुल छह वनडे मुकाबले भारत को वर्ल्ड कप से पहले खेलने को मिलेंगे। इसके बाद अक्टूबर नवंबर में भारत में होने वाले वर्ल्ड कप से पहले एक बार फिर से ऑस्ट्रेलिया भारत का दौरा करेगा, जहां पर दोनों ही टीमों के बीच में तीन वनडे मुकाबले खेले जाएंगे और ये रोहित ब्रिगेड का वर्ल्ड कप से पहले आखिरी असाइनमेंट भी होगा। इसके बाद अगले दो महीने भारत में एक और आईसीसी टूर्नामेंट का मेला लगेगा, जहां पर दुनिया भर की टीमें 50 ओवर के वर्ल्ड कप में अपनी दावेदारी पेश करती हुई नजर आएंगी। ऐसे में तैयारियों के लिहाज से देखा जाए तो भारतीय टीम के पास पर्याप्त मौका रहने वाला है, लेकिन देखने वाली बात यह होगी कि क्या इस बार के वर्ल्ड कप में मिली नाकामी से टीम मैनेजमेंट की आंखें खुली रहती हैं या फिर बंद रहती हैं और अपनी गलतियों से बीसीसीआई और चयनकर्ता सबक लेंगे या फिर अपने जिद के चलते एक और आईसीसी टूर्नामेंट की कुर्बानी देंगे। ये सवाल तब तक भारतीय क्रिकेट फैंस के जहन में होगा जब तक कि टीम इंडिया आईसीसी की ट्रॉफी अपने नाम करने में कामयाब नहीं होता है। वैसे आप सभी को क्या लगता है कि क्या रोहित शर्मा इस नाकामी को भुलाकर अगले साल वर्ल्ड कप में खिताब दिलवा पाएंगे या फिर नहीं? क्या लगता है आपको? या फिर टीम इंडिया के हाथ में एक बार फिर से निराशा लगेगी? कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइए और ऐसी ही खबरों के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को। धन्यवाद।